रोजाना ग्यान वर्दक चीज़ों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें नमश्कार दोस्तों जैमातादी दोस्तों जोतिश शास्नों का कहना है कि इनसान के जीवन में हर पल हर घड़ी कुछ ना कुछ बदलाव होता रहता है इसका कारण ये होता है कि जब हमारे ग्रहों के चाल में बदलाव होती हैं तो इसका प्रभाव राशियों पर भी पढ़ने लगता है ग्रहों के इस बदलाव से एक एहम संयोग बन रहा है जिससे की अगले 48 घंटों बाद शनी देव कुछ राशियों पर अपने कृपा बरसाने फाले है दोस्तों जैसा की आप जानती ही है कि जब शनी देव किसी पर दया करती है तो उसकी किसमत चमका देती है और उसको किसी चीज की कमी नहीं होने देती है आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस वक्त शनी देव के कृपा से इन राशी वाले लोगों का अच्छा दौर शुरू होने वाला है तो चलिए बिना वक्त गवाय बताते हैं अखिर ये राशियां कौन सी हैं और इन्हें क्या लाब मिलने वाला है दोस्तों पहली दो राशियां हैं मेश राशी और सिंग राशी बता दें कि मेश और सिंग राशी वाले लोगों के लिए आने वाले 48 घंटों में इन्हें कोई शुब समचार मिलने वाला है अगले कुछ पलों में इनके भाग्य बदलने वाली है आप लुगों को समाजक तोर पर मान सम्मान मिलेगा आपके जीवन साथी की प्यार में बड़ोत्री होगी व्यापार के शेत्र में धन का लाब आपको मिलने वाला है दोस्तों अगली दो राशियां हैं करक राशी और तुला राशी बता दें कि इन दो राशी वाले लोगों को शनीदेव अपने छत्र छाया में रखने वाली है और इन पर भगवान शनीदेव की क्रिपा बनी रहेगी अगली 48 गंटों में इन राशी के लोगों की किस्मत चमकने वाली है जौब करने वाले लोगों के लिए ये सही घड़ी है आपके आए में बड़ोत्री होगी लेकिन आपको सेहत पर थोड़ा सा ध्यान देने की आवश्यक्ता है दोस्तों अगली दो राशिया हैं कुम्ब राशी और कन्या राशी कुम्ब और कन्या राशी के उपर भगवान शनीदेव अब महरबान हो चुकी है इनके जीवन में अब खुशियों की कमी नहीं रहेगी लगने से महनत करेंगे तो आपको अचानक से धनलाब के योग भी बन रहे हैं परिवार में संतान की प्राप्ती हो सकती है अगले 48 घंटे इनराशी वाले लोगों के लिए शुब रहेंगे दोस्तों आपसे अंदरोध है कि आप कमेंट सेक्षिन में सच्छे दिल से जैशनी देव अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक और शेर अवश्य कर दें